ना Bollywood में काम करेंगे और ना ही Bollywood की हीरोइनों को South की इंडस्ट्री में काम करने देंगे। आखिर एस एस राजमौली के ऑफर को भी क्यों ठुकरा दिया महेश बाबू ने? आइए आपको बताती हूँ, आप देख रहे हैं first India filmy. S S Rajamouli अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट, जिसको अभी टाइटल नहीं किया गया है, उसको लेकर काफी ज्यादा बज़ में बने हुए हैं। हालांकि इस फिल्म में वो महेश बाबू के साथ काम करने वाले हैं। इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा चीजें सामने आ रही हैं, जहां पहले सबसे तो आपको बता दूं कि इस फिल्म को लेकर 800 करोड़ का बजट तय किया गया है, जो कि अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है और उम्मीदें लगाई जा रही है कि इस फिल्म को बहुत ही इंटरनेशनल लेवल के थ्रिलर एक्शन के रूप में शूट किया जाना है। एक्शन सीक्वेंस की बात करूं तो उसे जेम्स बॉन्ड की फिल्मों की तरह से इंस्पायर किया जाना है और इस फिल्म की स्टोरी लाइन के जो तत्व है वो इकट्ठा कर लिए गए हैं और स्टोरी पर काम किया जा रहा है। और ऐसा माना जा रहा है कि इस साल के एंड तक या फिर साल 2023 की स्टार्टिंग तक इस फिल्म को स्लेट कर दिया जाएगा शूटिंग के लिए। अब ऐसे में बैक टू बैक बाहुबली और ट्रिपल आर जैसी पैन इंडिया सक्सेसफुल हिट देने के बाद एस एस राजमौली अपने इस प्रोजेक्ट को भी उसी तरह पैन इंडिया में रिलीज करने का मन बना रहे हैं और उसे उसी तरह से और उसी इंटेंशन से शूट भी किया जाएगा। बट ऐसे में अपनी लास्ट फिल्म ट्रिपल आर की सक्सेस के बाद वो ये भी उम्मीद लगा रहे हैं कि अगर पैन इंडिया फिल्म है तो हम Bollywood के स्टार्स को भी इसमें कास्ट कर सकते हैं। पर ऐसे में महेश बाबू बिल्कुल भी ऐसे कोई भी टोटके अलग से अपनाना नहीं चाहते जो एक पैन इंडिया फिल्म के लिए अक्सर कई सारे सेलिब्रिटीज अपनाने लगते हैं। जैसे कि अगर बात की जाए Bollywood के एक्टर्स को South में कास्ट करना हो किसी फिल्म के लिए, चाहे फिर वो एक कैमियो ही क्यों ना हो। जैसे हमने लास्ट एस एस राजमौली की फिल्म ट्रिपल आर के लिए भी देखा, अजय देवगन और आलिया भट्ट को कास्ट किया गया था, सो that हर जगह की ऑडियंस को वो एंगेजमेंट फील हो सके। लेकिन ऐसे में महेश बाबू ने एस एस राजमौली के इस ऑफर को इनकार कर दिया। अपनी लास्ट फिल्म ट्रिपल आर में आलिया भट्ट को कास्ट करने के बाद अब वो दोबारा से मन बना रहे थे कि महेश बाबू के अपोजिट आलिया को कास्ट किया जाए, लेकिन ऐसे में महेश बाबू ने पूरी तरह से इसे इनकार कर दिया। हाल ही में हुए इंसिडेंट में जहां महेश बाबू ने यह भी कहा कि वो Bollywood में काम नहीं करना चाहते और किसी भी तरह से पैन इंडिया में जो फिल्म को जिस तरह से प्रमोट भी किया जा रहा है वो नहीं करना चाहते। वो अपने रीजनल लैंग्वेज के जो लोग हैं उनके साथ बहुत ज़्यादा खुश है। लेकिन जब 800 करोड़ के प्रोजेक्ट में इस फिल्म को बनाया जा रहा है तो आपको उसी तरह से फिल्म को प्रमोट भी करना चाहिए। लेकिन महेश बाबू की सोच थोड़ी हटके है और उनके फैंस को भी काफ़ी ज़्यादा ये बात भाती भी है। स्टोरी लाइन की बात की जाए तो एस एस राजमौली इस बार अलग करते हुए कुछ नजर आने वाले हैं। वो इस बार हिस्टोरिक या फिर फिक्शन स्टोरी नहीं बल्कि करंट सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए कुछ उसमें स्टोरी बुनने वाले हैं। हालांकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। वहीं महेश बाबू ने जहां आलिया भट्ट को अपनी फिल्म में लेने से इनकार कर दिया, क्या ये बात आलिया को बुरी लगेगी?
वहीं दूसरी ओर महेश बाबू किसके साथ करेंगे अब इस फिल्म में काम, वो भी हम देखेंगे आने वाले वक्त में। फिलहाल के लिए इतना ही। Let us know your views in the comment section and keep watching First India Filmy.